यीशु के बाद प्रेरितों ने पहली बार किसी मृतक को जीवित किया। सबसे बड़ा चमत्कार क्या है जो परमेश्वर हमारे लिए कर सकता है? कुछ लोग शरीर की चंगाई को परमेश्वर का सबसे बड़ा चमत्कार मानते हैं, तो दूसरे कुछ लोग मृतकों के जी उठने को परमेश्वर का सबसे बड़ा चमत्कार मानते हैं। लेकिन सच तो यह है कि सबसे बड़ा चमत्कार एक पापी का उद्धार है। पापी कौन? हम सब। हर वो मनुष्य जो इस संसार में जन्म लेता है वो जन्म से ही पापी है। तो उसका उद्धार हो जाना मतलब उसके पापों को क्षमा मिलना और उसके स्वर्ग जाने के मार्ग का तैयार होना, वही सबसे बड़ा चमत्कार है। लेकिन क्यों? क्योंकि उद्धार के लिए परमेश्वर को सबसे बड़ी कीमत चुकानी पड़ी, अपने इकलौते पुत्र यीशु मसीह का बलिदान। और केवल मनुष्य का उद्धार ही परमेश्वर को सर्वोच्च महिमा देता है। मतलब आप बाकी जो कुछ भी करते हैं अपने मसीही जीवन में, उससे परमेश्वर की उतनी महिमा नहीं होती जितनी इस बात से कि एक समय में आपने अपने पापों से मन फिराकर यीशु को अपना एकमात्र परमेश्वर और उद्धारकर्ता स्वीकार कर लिया था। इससे परमेश्वर की सर्वोच्च महिमा होती है जब एक पापी मन फिराता है। लेकिन इस खंड में हम देखेंगे कि पतरस चंगाई भी देता है, मुर्दे को जीवित भी करता है, और अगले अध्याय में यानी दसवें अध्याय में पतरस द्वारा दिए गए संदेश से अन्य जाति के लोगों का उद्धार भी होता है। तो तीनों बातें होती हैं। प्रेरितों का नौ बत्तीस। और ऐसा हुआ कि पतरस हर जगह फिरता हुआ उन पवित्र लोगों के पास भी पहुंचा, यानी विश्वासियों के पास, जो लुद्दा में रहते थे। वहां उसे एनियास नाम झोले का मारा हुआ एक मनुष्य मिला जो आठ वर्ष से खाट पर पड़ा था। अब पतरस को तो बिल्कुल याद होगा कि झोले के मारे हुए एक रोगी को पहले यीशु ने भी चंगाई दी थी, तो उसे सब कुछ याद होगा कि यीशु ने क्या किया था, क्या कहा था। तो पतरस ने उससे कहा, हे एनियास, यीशु मसीह तुझे चंगा करता है, उठ, अपना बिछौना बिछा। तब वह तुरंत उठ खड़ा हुआ और लुद्दा और शारोन के सब रहने वाले उसे देखकर प्रभु की ओर फिरे। तो फिलहाल पतरस एक भ्रमणशील सेवकाई में लगा हुआ था, घूम रहा था इधर उधर। लुद्दा यरूशलेम से लगभग 25 मील की दूरी पर स्थित था और बड़े पैमाने पर अन्य जातियों का शहर था। यह बहुत संभव है कि इस क्षेत्र में सबसे पहले पिन्तेकुस्त के दिन विश्वास में आए मसीहियों द्वारा प्रचार भी किया गया था, जो चर्च के उत्पीड़न के समय दूर दूर तक फैल गए थे। फिर प्रेरितों के आठ चालीस के आधार पर संभवतः प्रचारक फिलिप्पुस भी अपनी सेवकाई की यात्रा के दौरान लुद्दा नगर पहुंचा था।
इस घटना में हम झोले के मारे रोगी एनियास के बारे में बहुत कम जानते हैं। जैसे कि हमें नहीं पता वो कितने साल का था, क्या वो यीशु मसीह पर विश्वास करता था या नहीं, क्या वो एक यहूदी था या अन्य जाति का था इत्यादि। नहीं, ये सब हमें नहीं पता। पतरस ने ये सब देखकर उसको चंगा नहीं किया था, बल्कि परमेश्वर की योजना में और परमेश्वर के समय से उसे चंगा किया था पतरस ने। कुछ लोग गलत सिद्धांत सिखाते हैं। वो किसी के घर जाते हैं, प्रार्थना करते हैं चंगाई के लिए किसी की, फिर जब उसकी चंगाई नहीं होती तो उसी पर इल्ज़ाम डाल देते हैं कि भाई तुम्हारी चंगाई इसलिए नहीं हुई क्योंकि तुम यीशु मसीह पर विश्वास नहीं करते या ठीक से विश्वास नहीं करते इत्यादि। लेकिन ये सब गलत सिद्धांत है। यहाँ पतरस ने उस रोगी से यह नहीं पूछा कि भाई तुम पहले ये बताओ कि तुम यीशु पर विश्वास करते हो या नहीं, और अगर करते हो तो कितना करते हो ताकि तुम्हारी चंगाई हो सके। नहीं, पतरस ने ऐसा कुछ नहीं पूछा। जैसा कि मैं पिछली क्लासेस में समझा चुका हूँ कि चंगाई केवल विश्वास के माध्यम से होती हो ये ज़रूरी नहीं। अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website hindibiblestudy.com पर देख सकते हैं। ये वीडियो हमारे जनवरी के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी जनवरी का महीना शामिल है उनको ये वीडियो उनके माय अकाउंट में जनवरी के वीडियोस में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें hindibiblestudy.com टाइप करें, मतलब पूरा hindibiblestudy.com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के hindibiblestudy.com टाइप कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा। 240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए।